इस सीरीज़ को देखने के लिए आपको कुछ बातें ध्यान में रखनी हो। सबसे पहले ब्रदर सिस्टर, ये सिर्फ इंडिया में चलता है। जापान, चाइना, कोरिया, इन जैसे कई देशों में ब्रदर सिस्टर आप अपने फियांसे को भी बोल सकते हैं। कई ऐसे शब्द होते हैं जिन्हें बोलना कठिन होता है, तो अगर वो शब्द मुझसे गलत निकल रहे हों तो आप नीचे comment में कर सकते हैं, मैं आगे जाके उन्हें सुधार लूँगा। और लास्ट और इम्पोर्टेंट थिंग, इस वीडियो को लाइक कर देना, क्योंकि जब आप वीडियो देखने लगते हैं तो कोई लाइक नहीं करता। तो प्लीज़ अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक कर देना और सब्सक्राइब जब मन हो तब करना, मुझे कोई जल्दी नहीं है। ओके, तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एपिसोड की स्टार्टिंग में हमें दिखाया जाता है एक कॉफिन को, तभी आवाज़ आती है, ताईसान लोजिन की कृपा से आपकी सोल को इस दुनिया में रिकार्नेटेड किया जा रहा है। तभी हमारे मेन कैरेक्टर को दिखाया जाता है जिसका नाम यूजिन होता है। यूजिन अपनी आंखों को खोलता है और कहता है, मैं कहाँ हूँ? मुझे ठीक से याद है तो मैं गेम खेल रहा था और मैंने दो दिन और दो रातों को लगाकर उस बॉस को मारा है। मैं थोड़ी देर के लिए बेहोश हो गया था और अब मैं यहाँ हूँ। और यूजिन को सांस लेने में तकलीफ होने लगती है। यूजिन बाहर जाने के लिए इधर-उधर रास्ता खोजने लगता है। तभी एक लड़की आ जाती है और कहती है, हमेशा अच्छा समय इतना कम क्यों होता है? और यूजिन के गालों पर हाथ ले जाने लगती है। यूजिन कहता है, ये ठंडा और फिसलन जैसा क्या है? और वो लड़की, इसका नाम जिया, जिया यूजिन के ऊपर बैठ जाती है और कहती है, क्या आपने मुझे कुछ कहा हस्बैंड? यूजिन कहता है, क्या आप कौन हैं, आप कहाँ से आई हैं? जिया कहती है, क्या आप कितने हार्टलेस हैं जो आपको अपने जीवन साथी के बारे में नहीं याद। यूजिन कहता है, क्या हस्बैंड वाइफ, आप ये कैसी भाषा यूज़ कर रही हैं? फिर यूजिन अपनी ठरक को कंट्रोल करते हुए कहता है, ब्यूटी, अभी तुम्हारे साथ खेलने का मेरे पास समय नहीं है, तो आप बता सकती हैं कि यहाँ से बाहर कैसे निकला जाए? मुझे कल क्लास अटेंड करना है। फिर यूजिन कहता है, क्या ये किसी तरह का प्रैंक हो सकता है? वो लड़की कहती है, उन्होंने इस प्रैंक पर बहुत खर्च किया है। यूजिन कहता है, मैं कभी इस तरह की लड़की से नहीं मिला। जिया यूजिन के चिन्ह को उठाते हुए कहती है, मैं समझती हूँ, मैं आपको ऐसे करवटें बदलते नहीं देख सकती। मैं आपके जीवन साथी होने के कारण बस मैं आपके लिए इतना ही कर सकती हूँ। और जिया यूजिन को किस कर लेती है और यूजिन को कुछ समझ ही नहीं आ रहा होता है। तभी एक तलवार उड़ती हुई जा रही होती है और उसे एक आदमी कैच कर लेता है। वो आदमी कोंगटोंग सेक्ट का डिसाइबल डीसी होता है। वो कहता है, मुझे दूसरे सेक्ट लीडरों ने भेजा है कि कॉफिन को खोलकर बॉडी को देख सकूं। जिस तरह के यूजिन ने काम किए थे उसे तो इसी तरह की मौत मिलनी चाहिए थी। यूजिन के पप्पा कहते हैं, जिस दिन मेरा बेटा मरा तुम सभी वहीं थे, अब मेरे बेटे की शांति को भंग मत करो वरना मैं तुम पर दया नहीं दिखाऊंगा। लीसी कहता है, तुम दोनों की स्पिरिचुअल पावर एक ही है, तो तुम्हें लगता है तो तुम अभी भी यूलिंग सेक्ट के लीडर हो। फिर वो यूजिन के कॉफिन को तोड़ने के लिए बढ़ता है और कहता है, मैं एक बार यूजिन की लाश को कुचल दूं फिर मैं तुम दोनों से निपटता हूं। लेकिन वो कॉफिन पहले ही ब्लास्ट हो जाता है और लीसी धड़ाम से पीछे आकर गिरता है। ये देखकर सभी डर जाते हैं और कहते हैं, कितना पावरफुल स्पिरिचुअल प्रेशर है। फिर उस कॉफिन पर यूजिन खड़ा हो जाता है और उसे सभी देखकर हैरान होते हैं और कहते हैं, ये तो चेन यूजिन है, क्या ये अभी मरा नहीं? फिर यूजिन कॉफिन से लड़खड़ाकर नीचे गिर जाता है और उठते हुए कहता है, उस लड़की की किस से ऐसा लगा कि दस टन कोला पी लिया हो और वो कुछ वॉमिट करता है। तभी उसकी मम्मा उसके गले लग कर कहती हैं, यूजिन मेरे बेटे। यूजिन के पप्पा हैरान होते हैं और कहते हैं, यूजिन तुम अभी ज़िंदा हो? यूजिन उन दोनों से दूर भागने लगता है। उसके मम्मा पापा को समझ नहीं आता कि उसको क्या हुआ। यूजिन अपने सर पर हाथ रख के कहता है, मैं सपना नहीं देख रहा, इन सब चीज़ों को देखकर ऐसा लग रहा है कि मैं उसी गेम में रिकार्नेटेड हो चुका हूँ। इस गेम को मैंने अभी अभी फिनिश किया है और मुझे इस चेन यूजिन एक विलन की बॉडी दे दी। मैं सभी कैरेक्टर में से इस कैरेक्टर को सबसे ज़्यादा हेट करता हूँ। फिर वो ज़मीन पर बच्चों की तरह रोने लगता है। यूजिन को देखकर एक डिसाइबल कहता है, बड़े भाई मुझे लगता है यूजिन के साथ कुछ ठीक नहीं है। वो दूसरा कहता है, उसने फिर से ईविल आर्ट्स की कल्टीवेशन की होगी। लीसी यूजिन को मारने के लिए जंप करता है और कहता है, जब तक ये कंफ्यूज में है तब तक मैं इसे मार देता हूँ। यूजिन अपनी पावर को अपनी उंगली में लेकर पीछे मुड़ता है और कहता है, क्या तुम्हें दिखाई नहीं दे रहा कि मैं अभी परेशान हूँ? लीसी हैरान होके कहता है, तुमने ऐसे पावरफुल स्पिरिचुअल रन को कैसे लिखा? यूजिन कहता है, तुम्हें क्या लगता है मैं सारा समय सिर्फ गेम में मक्खियाँ मारा करता था? स्पिरिचुअल रन के बारे में कुछ खास बताया नहीं गया। फिर यूजिन उस पर अटैक कर देता है जो सीधा उसके आर पार हो जाता है। फिर वहाँ पर खड़े सभी डिसाइबल्स अपने बड़े भाई का बदला लेने के लिए आने लगते हैं। फिर यूजिन अपने एक एरे को लिखता है और उसे ज़मीन पर मार देता है। उस एरे से घोस्ट सोल्जर निकलते हैं और उन्हें मारकर अपने साथ यमलोक ले जाते हैं। फिर यूजिन खुश होते हुए कहता है, अब अच्छा लग रहा है।